<clears throat> कुछ साल पहले हम एक ट्रेनिंग में बैठे थे और हमारे जो ट्रेनिंग देने वाले थे उन्होंने हमें एक कहानी बताई, एक नेपाली महिला की कहानी। वीडियो भी दिखाई हमें और उससे हम बड़े प्रभावित हुए। वो नेपाली महिला अनपढ़ है, पढ़ लिख नहीं सकती और वो नेपाल में प्रभु यीशु रहती है, नेपाल में रहती है, प्रभु यीशु पे विश्वास करती है और चर्च आती है लगातार संडे सुबह। हमारा चर्च तो शाम को लगता है, लेकिन बाकी दुनिया भर में तकरीबन चर्च सुबह ही लगता है। तो वो सुबह चर्च जाती है, लगातार जाती है, वचन सुनती है, बाइबल लेकर नहीं जाती। क्यों बाइबल लेकर नहीं जाती चर्च में? क्योंकि उसे पढ़ना लिखना ही नहीं आता। हम में से कई हैं जो पढ़ना लिखना जानते हैं पर बाइबल लेके नहीं आते, वो दूसरी बात है, आप सोच लेना। पर ये बहन बाइबल लेकर तो नहीं आती क्योंकि पढ़ना ही नहीं आता, पर चर्च दिल खोल कर आती है, प्रभु का वचन बड़ी लगन से सुनती है। उसके बाद क्या करती है, वचन को पवित्र आत्मा की शक्ति उसके अंदर कार्य करती है और संडे, हर संडे, हर संडे जो वचन सुनती है उसको एक गीत के रूप में कन्वर्ट कर देती है। जो शिक्षा उसने सुनी है उस पर एक गीत को लिख डालती है। उसके बाद क्या करती है, गांव-गांव जाती है, गांव में घर-घर जाती है और लोगों को वचन तो बोलना आता नहीं है क्योंकि वचन पढ़ना भी नहीं आता, लेकिन जो वचन सुना जिसका उसने गीत बना दिया वो गीत लोगों को सुनाने लग जाती है। और गीत सुना सुनाकर, वचन पे आधारित गीत बनाकर और गीत गाकर और गीत सिखाकर घर घर जाकर गांव-गांव जाकर सैकड़ों लोगों को प्रभु में ला चुकी है। सैकड़ों लोग प्रभु में आ चुके हैं। अगर आपको प्रभु यीशु मसीह का प्रचारक बनना है, सेवक बनना है, दास बनना है, आपके जीवन के हालात चाहे जो भी हो, आप प्रभु की सेवा कर सकते हैं। परमेश्वर ने अपनी सेवा करने के लिए केवल पढ़े लिखे लोगों को नहीं रखा है। जब प्रभु यीशु मसीह का जन्म हुआ तो सबसे पहले संदेश किसको पहुंचा? गडरियों को पहुंचा। कहने का क्या मतलब है कि आ, अगर हम प्रभु यीशु मसीह की सेवा करना चाहते हैं तो प्रभु हमें इस्तेमाल कर सकता है। और हर एक विश्वासी जो इस धरती पर है, हर एक इंसान जिसको प्रभु ने चुना है, जो प्रभु यीशु मसीह पे विश्वास करने के लिए, जो अनंत काल के लिए चुना गया है, प्रभु ने उस हर एक इंसान के लिए, हर एक विश्वास करने वाले के लिए एक उद्देश्य रखा है। सब जोर से बोलो, उद्देश्य। हर एक व्यक्ति के लिए एक उद्देश्य प्रभु ने रखा है। और इस बहन की कहानी जो मैंने आपको बताई, ये गांव-गांव जाती है और ये अपने उद्देश्य को जान चुकी है। अब नहीं स्कूल जा सकती, अब नहीं पढ़ सकती, लेकिन प्रभु की सेवा कर सकती है और करती है प्रभु की सेवा। एक और भाई की कहानी सुनी, उनका नाम भगवान है। पागल हो चुका था वो आदमी और नंगा सड़कों पर घूम रहा था।
प्रभु के लोगों ने पकड़ा, प्रभु के दासों ने पकड़ा, उसके ऊपर प्रार्थना की, उसको रहने खाने का स्थान दिया, उसकी बड़ी मदद की और आज वो व्यक्ति प्रभु ने उसको चंगा किया है और आज वो पास्टर बन चुका है। हालेलुया। आज उनका नाम पास्टर भगवान है। क्या सीखते हैं हम इससे कि हमारा बैकग्राउंड, हमारी पृष्ठभूमि, हम पीछे से चाहे बहुत कमजोर घर से क्यों ना हो, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। यीशु मसीह भी जानवरों के बीच में पैदा हुआ था। यीशु मसीह के पास रहने का कोई घर नहीं था। यीशु मसीह के पास टैक्स भरने के लिए खुद के पैसे नहीं थे। यीशु मसीह के पास आराम करने के लिए भी अपना खुद का स्थान नहीं था। हमारी पृष्ठभूमि कोई भी हो, हम किसी भी प्रकार के परिवार से क्यों ना आते हो, परमेश्वर ने हर विश्वासी के लिए एक उद्देश्य रखा है और हमारी जिम्मेदारी है प्रभु में आने के बाद जब उसने हमारे पाप माफ कर दिए, जब उसने हमें अनंत जीवन दे दिया, जब उसने हमारे लिए स्वर्ग में स्थान तैयार कर रहा है, जब उसने हमें अपने हमारे देह को अपना मंदिर बना लिया है, जब उसने हमारे साथ अनंत काल तक वफादारी निभाने का वादा किया है, तो हमारी जिम्मेदारी है कि अब जब हम उसकी संतान बन चुके हैं तो जब तक हम इस धरती पे हैं हम प्रभु से पूछें कि प्रभु मेरा उद्देश्य क्या है, मुझे बता, मुझे दिखा, और फिर मैं जीवन भर उस उद्देश्य के पीछे चलूं और प्रभु की महिमा के लिए काम करूं और प्रभु की महिमा के लिए अपने जीवन के सब दिन बताऊं। हालेलुया। आप अपने, बहुत लोगों के बहुत बड़े-बड़े सपने होते हैं और बड़े-बड़े सपने देखना कोई गलत बात नहीं है। प्रभु चाहता है अपने जीवन में हम अपने जीवन में फ्रूटफुल बने, अपने जीवन में प्रोडक्टिव बने, कुछ हासिल करें, अपने, अपने मुकाम को भी ऊंचा करें, इसमें कोई गलत बात नहीं है। लेकिन अगर प्रभु के बिना अगर हम अपने सपनों को साकार करने चलते हैं तो प्रभु के बिना भी हमारे संसारिक सारे सपने साकार हो सकते हैं। अमीर बनने के लिए प्रभु की जरूरत नहीं है, बड़ा आदमी बनने के लिए प्रभु की जरूरत नहीं है। प्रभु के बिना हम अमीर भी बन सकते हैं, बड़े आदमी बन सकते हैं, पावरफुल आदमी बन सकते हैं, अपने जीवन की सारी इच्छाएं पूरी कर सकते हैं, कमा कर, मेहनत करके, कुछ भी करके मर्जी की गाड़ी ले सकते हैं, घर बंगला बना सकते हैं, सब कुछ कर सकते हैं, लेकिन मन की शांति, संतुष्टि और आनंद कभी प्राप्त नहीं कर सकते। जब मैं 2007 में जब मैं प्रभु में आया तो मेरे साथ एक डॉक्टर काम करते थे, जहां पे मैं काम करता था वहां पर मैंने नाम से पहचाना कि ये प्रभु में है, तो वेल, कि प्रभु में होंगे। तो मैंने बोला कि डॉक्टर साहब आप चर्च वर्च चर्च कहाँ जाते हो? तो उन्होंने बोला मैं चर्च नहीं जाता। चर्च क्यों नहीं जाते? तो वो उन्होंने बोला क्योंकि मैं हर रोज़ जिम जाता हूँ, संडे को भी जिम जाता हूँ। तो मैंने उनको बोला कि क्यों ना आप एक दिन जिम ना जाओ या आगे पीछे चले जाओ, मेरे साथ चर्च क्यों नहीं चलते हो? तो टाल देते थे। तीन महीने तक मैं उनको बोलता गया, चलो मेरे साथ, कल मेरे साथ चर्च चलोगे क्या, कल मेरे साथ चर्च चलोगे क्या? एक दिन मान गए और खुद ही बोला चलो जॉय कल मैं आपको आर्टेमिस हॉस्पिटल से पिकअप करूंगा मेरी गाड़ी में और आप आ जाना, अपन चर्च चलेंगे। मैं बहुत खुश हुआ, मैं चर्च, अ, उनको लेकर के आया।
इधर पीछे वाली गली में जब वो टर्न कर रहे थे तब तक उन्होंने अपने जीवन के बारे में सब कुछ मुझे बताया। उन्होंने कहा कि मैं जो पढ़ाई करना चाहता था मैंने कर ली, मैं यूएस जाके एमडी करना चाहता था मैंने कर लिया, मैं यहाँ पे आके, अ, डॉक्टर का काम करना चाहता था मैंने कर लिया, अपनी मनपसंद की लड़की से शादी भी मेरी होने वाली है। पर यहाँ पे जब अपने, यहाँ पे जब गाड़ी पार्क करने वाले थे तब उन्होंने एक बात बोली और उन्होंने कहा कुछ तो अभी भी कमी है। सब कुछ हासिल कर लिया, अमेरिका जाके डॉक्टर बन गए, नाम कमा लिया, पैसा कमा लिया, पसंद की लड़की से शादी होने वाली है, धन दौलत भी बहुत है, सब कुछ है। सब कुछ हासिल करने के बाद भी क्या कह रहे हैं, कुछ तो अभी भी कमी है। मैं अपने दिल से आज यही प्रार्थना करता हूं। मैंने सुबह भी प्रार्थना की अपने लिए और आप सबके लिए, और तकरीबन प्रतिदिन मैं अपने चर्च के लिए, आप सब के लिए और अपने लिए प्रार्थना करता हूं कि हम कभी भी हम प्रभु से दूर ना हो जाएं और हम कभी भी संसारिक, अ, सक्सेस, संसारिक कामयाबी पाने के लिए इतने पागल ना हो जाएं कि हम प्रभु को पीछे छोड़ दें। और, और प्रभु को पीछे छोड़कर आप आगे निकल जाओगे, जरूर निकल जाओगे, दुनिया की सब चीजें हासिल कर लोगे, लेकिन मन कभी संतुष्ट नहीं होगा और आपके मुंह से यही बात निकलेगी जो इस डॉक्टर ने बोली। कौन सी बात है? कुछ तो अभी भी कमी है। बिकॉज सिर्फ परमेश्वर आपको खुश कर सकता है, सिर्फ प्रभु आपको शांति दे सकता है, सिर्फ प्रभु आपको संभाल सकता है, सिर्फ प्रभु आपके जीवन में जो असली सेटिस्फैक्शन है, जो संतुष्टि है, वो केवल प्रभु की ओर से आती है, वो किसी इंसान से नहीं आ सकती। हम में से कई लोग हैं जिनके पास, अ, उनके जीवन में नौकरी है, काम करने के लिए है, पेशा है, लेकिन हमारे पास पैशन नहीं है, हमारे पास कोई जी, हमारे पास कोई जुनून नहीं है, कोई चीज नहीं है जो हमें ड्राइव करती है, हमारे, हमारे अंदर किसी प्रकार का जोश नहीं है जो हमें हर रोज अपने बिस्तर से उठ के और बाहर निकलने के लिए जो चीज हमें मूव करती है कि नहीं मुझे ये काम करना है। आपको पता है बड़ी-बड़ी कंपनियां तरक्की कैसे हासिल करती हैं? क्योंकि उनके पास एक दर्शन होता है। ये जो एक कंपनी है अमेज़न कंपनी, इनका विजन क्या है, इनका दर्शन क्या है, ये करना क्या चाहते हैं, इनका जुनून क्या है, इनका, इनका जोश कहां से आता है। देखो ये अपने बारे में क्या कहते हैं। बाय द वे यहां पे ऐसे लिखा हुआ है, उनका विजन क्या है, हम धरती के सबसे ज्यादा कस्टमर का ध्यान, ग्राहकों का ध्यान रखने वाली सबसे बड़ी कंपनी बनाना चाहते हैं, ताकि हम एक ऐसी कंपनी बन जाएं ताकि हर प्रकार के लोग हमारी कंपनी में आए और जो उनको चाहिए वो ढूंढ कर हमारी कंपनी से ऑनलाइन खरीद लें। हम यहां पे बैठे कितने लोग हैं जिन्होंने अमेज़न से कुछ ऑर्डर किया है?
आपको पता है, अ, एरियाना के लिए हमें उसकी थेरेपी के लिए जो उसको प्रॉब्लम है, हमें उसकी थेरेपी के लिए कुछ सामान चाहिए था। INDIA में कुछ ऐसा सामान है जो बच्ची के मुंह में डालकर थेरेपी करना पड़ता है, और यहाँ पे अच्छा प्लास्टिक नहीं बनता हमारे देश में। और मैं जब अभी यूएस गया था तो मैं ढूंढ के लाया वहां से, और अपनी बच्ची के लिए जो भी, अ, अ, जो भी चीज़, जो भी, अ, आइटम हमको चाहिए थी वो अच्छे प्लास्टिक की ढूंढ के लाया हूं। पर पता मुझे वहां पे मिली कहां पे? वो अमेज़न से मिली। उनकी कंपनी का उद्देश्य है कि दुनिया भर में जिसको जो खरीदना है, हमें ऐसी कंपनी बनना है कि हमारे पास लोग आएं और हमसे खरीदें। और आज आप, आपने कितनों ने हाथ उठाया कि आज हम शॉपिंग कहां पे करते हैं? अमेज़न से करते हैं। एक और कंपनी की बात करते हैं, गूगल कंपनी। ये गूगल कंपनी क्या बोलती है? हमारा उनका मिशन क्या है, उनका वो क्या, उनका कार्य क्या है, मुख्य का, कार्य वो क्या करना चाहते हैं। गूगल कंपनी कहती है कि हमें दुनिया की सारी जानकारी को व्यवस्थित करना है, दुनिया की किसी भी टॉपिक के ऊपर, किसी भी विषय के ऊपर जानकारी हमें इकट्ठी करनी है, उसको व्यवस्थित करना है और पूरी दुनिया में उसको इस प्रकार से हमें, अ, प्रोवाइड करना है कि अगर किसी को कोई जानकारी चाहिए तो वो हमारी कंपनी में आए और हमारे वेबसाइट पे जाकर गूगल से उस विषय पर जानकारी निकालें। यहां पर कितने लोग हैं जिन्होंने गूगल का इस्तेमाल किया है? ये कैसे हो पाया? बाय the way, लोग मजाक उड़ाते हैं, जो लोग, अ, गूगल सर्च इंजन की जगह कोई और सर्च इंजन इस्तेमाल करते हैं उनके ऊपर हंसते हैं। जैसे कि बिंग, सुना आपने बिंग नाम? वो भी यही काम करता है, लेकिन उसको कोई इस्तेमाल नहीं करता, क्योंकि इनके पास एक उद्देश्य है। मेरे प्रियो, कंपनियों के पास उद्देश्य होता है। सोच के देखो, कंपनियां चलाता कौन है? कंपनियां कौन चलाता है? लोग चलाते हैं, इंडिविजुअल्स चलाते हैं। आपके और मेरे जैसे लोग चलाते हैं कंपनियां। कंपनियों के पास अपना उद्देश्य है, बड़े-बड़े उद्योगपतियों के पास अपना उद्देश्य है, बड़े-बड़े पॉलिटिशियंस के पास अपना उद्देश्य है। मसीहियों का उद्देश्य कहां है? जो प्रभु को मानते हैं, प्रभु को जानते हैं, आपके जीवन का उद्देश्य कहां है? What is your purpose? क्या है आपका उद्देश्य? प्रभु को जान लिया, शाबाश। चर्च आते हो, वेरी गुड। बपतिस्मा ले लिया, शाबाश। पर कर क्या रहे हो अपनी जिंदगी में? अपना समय कैसे बिता रहे हो? 2007 में मैंने प्रभु को जाना। उसके बाद, अ, 2007 में मैंने प्रभु को जाना और 2008 के बीच लगभग, I don't know कौन सा महीना था, लेकिन 2008 में मेरे पास्टर ने मुझे अपने घर बुलाया। उनके घर के बाहर छोटा सा पार्क है, घास लगी हुई थी, वहां हम बैठे और बहुत सारी बातें करने लगे। और मेरे पास्टर ने बड़े डायरेक्टली मुझसे एक सवाल पूछा। उन्होंने मुझसे ये पूछा, जॉय, तुम अपने, वो जानते थे कि मैं नौकरी कर रहा हूं और वो जानते थे कि मेरी नौकरी बहुत अच्छी है, वो जानते थे कि ये बिजी रहता है और समय निकाल कर चर्च आता है, सेवा करता है, बहुत अच्छा जीवन है, बढ़िया है।
लेकिन उन्होंने मुझसे पूछा, जॉय, अपनी, तुम्हारे एक जीवन है तुमको मिला, बार बार नहीं मिलेगा। हमको कितना जीवन मिला है? एक जीवन मिला है। मुझसे पूछा, जॉय, तुम करना क्या चाहते हो अपने जीवन के साथ? बड़ा सवाल पूछा, डायरेक्टली पूछा, अपने जीवन के साथ अपना एक जीवन जो तुमको मिला है उसके साथ तुम करना क्या चाहते हो? और मैं खुदा का धन्यवाद करता हूं कि प्रभु की दया से मुझे मेरा उद्देश्य मालूम था और मैंने उनको बोला कि मैं वो करना चाहता हूं जो आप करते हो। मुझे प्रभु का सेवक बनना है, मुझे चर्च में सेवा करनी है। अब उद्देश्य का मतलब मैं क्लैरिफाई कर दूं, जीवन में उद्देश्य होने का मतलब ये नहीं है कि अपनी नौकरी या पेशा या बिजनेस छोड़कर हम पादरी बन जाएं, नहीं है। जीवन में उद्देश्य होने का मतलब मसीही लोग अपने जीवन में उद्देश्य रखें, इसका मतलब ये नहीं है कि हम अपनी नौकरी या अपना पेशा छोड़कर हम पादरी बन जाएं या मिशनरी बन जाएं। मैं ये नहीं कह रहा हूं। इनफैक्ट सब लोगों को परमेश्वर ने पादरी या मिशनरी या पास्टर या इवेंजलिस्ट बनने के लिए नहीं बुलाया है, पर परमेश्वर ने अपनी महिमा करने के लिए सबको बुलाया है। और, और जिस प्रकार एक पास्टर एक अच्छा पास्टर होकर खुदा की महिमा कर सकता है, उस प्रकार एक टीचर स्कूल में अच्छी टीचर होके परमेश्वर की महिमा कर सकती है। आ-, आप कंपनी में काम करते हो, आप हाउसकीपिंग स्टाफ हो, आप सिक्योरिटी स्टाफ हो, आप क्लीनिंग स्टाफ हो, आप एडमिनिस्ट्रेटर स्टाफ हो, आप दुकान चलाते हो, आप जो कुछ भी करते हो उस जगह पर परमेश्वर की महिमा के लिए मेहनत से काम करके और एक प्रेम का व्यक्ति बनकर और समय निकालकर कलीसिया में, कलीसिया के साथ जुड़कर सेवा के कार्यों में काम करने के द्वारा आप परमेश्वर की सेवा कर सकते हो, आप परमेश्वर के नाम को महिमा पहुंचा सकते हो। हम आगे देखेंगे हमारा उद्देश्य क्या है, पर मैं आपको यह कहना चाहता हूं कि अगर कंपनियों के पास उद्देश्य है, बड़े-बड़े लोगों के पास, नेताओं के पास उद्देश्य है, तो मसीहियों के पास भी उनसे बड़ा और बेहतर, बेहतर उद्देश्य हो सकता है, क्योंकि परमेश्वर ने उनके लिए धरती की नींव रखने से पहले उद्देश्य नहीं चुना, लेकिन परमेश्वर ने विश्वासियों के लिए धरती की नींव रखने से पहले ही एक उद्देश्य को चुन लिया था। आज मैं एक पास्टर हूं और आज मैं समाज की सेवा भी करता हूं, तो मैं ये जानता हूं कि मेरे लिए परमेश्वर ने ये उद्देश्य धरती की नींव रखने से पहले ठहरा दिया था। बाइबल बताती है और आगे हम देखेंगे कहां लिखा है ऐसा। परमेश्वर ने, सुन रहे हो सारे? सुन रहे हो सारे? परमेश्वर ने धरती की नींव रखने से पहले विश्वास करने वालों के लिए एक उद्देश्य रख छोड़ा था। और आज जब आप विश्वास करने लगे हो तो विश्वास में आने के बाद आपकी जिम्मेदारी है, आपका कर्तव्य है, आपकी बुलाहट है कि आप उस उद्देश्य को पहचानो और उसके पीछे चलो।
परमेश्वर ने आपको एक उद्देश्य दिया है। हम सबके पास अपने व्यक्तिगत मिशन स्टेटमेंट होना बहुत जरूरी है। हम सबके पास एक व्यक्तिगत मिशन स्टेटमेंट होना चाहिए। ये मेरे जीवन का उद्देश्य है, मैंने अपना जीवन इस उद्देश्य के लिए रख छोड़ा है, मुझे परमेश्वर ने इस उद्देश्य के लिए मुझे परमेश्वर ने ठहराया है। जब मैं इस बारी जब मैं यूएस गया तो पहले शहर में जब मैं गया और जिस घर में मुझे रहने का प्रबंध हुआ था, उस, अ, उस, अ, घर में जो, अ, भाई साहब थे, जो जेंटलमैन थे, उनका वो किसी मेडिकल कंपनी में काम करते हैं, लेकिन वो एक मेडिकल कंपनी में काम करते हैं, 64 साल उनकी उम्र है, लेकिन वो एक बाइबल स्टडी ग्रुप के टीचर हैं। और वो अपने बाइबल स्टडी ग्रुप के टीचर हैं, तो बड़ी मेहनत से तैयारी करके उनके कमरे में इतनी, मेरे ख्याल में उनके पास कपड़े कम होंगे, किताबें ज्यादा होंगी, और इतनी बड़ी कंपनी में ऊंचे पद पे डायरेक्टर के लेवल पे काम करते हैं, लेकिन समय निकालकर प्रतिदिन डेली वो स्टडी करते हैं। और हफ्ते में इनफैक्ट वो दो ग्रुप चलाते हैं, एक ग्रुप में वो सिखाते हैं और दूसरे ग्रुप में जो संडे रात को जो ग्रुप मिलता है उसमें प्रार्थना की अगुवाई करते हैं। और मैंने उनके जीवन में ये देखा, मैं बहुत, अ, प्रभावित हुआ उनके जीवन से देखकर कि वो कोई पास्टर नहीं है, कोई मिशनरी नहीं है, चर्च में एल्डर थे बहुत साल पहले, उसके बाद अब वो एल्डर भी नहीं है, लेकिन बहुत ही ईमानदारी से दो ग्रुप की अगुवाई करते हैं। एक ग्रुप में बाइबल सिखाते हैं, मैं ऐसे नहीं कुछ भी जाके बोल दिया, बहुत मेहनत करके डीप स्टडी करके वचन सिखाते हैं। और संडे रात को मुझे दोनों ग्रुप में लेके गए। संडे रात को एक ग्रुप में उनकी जिम्मेदारी क्या है, कोई बाइबल नहीं स्टडी नहीं करेगा, हम सिर्फ प्रार्थना करेंगे एक घंटा, और दुनिया भर के लिए वो प्रार्थना करते हैं, प्रभु के राज्य के लिए प्रार्थना करते हैं। जब उनके बीच जाकर मैंने हमारे चर्च के बारे में बताया तो उन्होंने आप लोगों के लिए प्रार्थना की। इस प्रकार कितने लोगों से मैं मिला और यहां भी मिलता हूं, और हमारे चर्च में ऐसे बहुत से लोग हैं जो अपना काम करते हैं, नौकरी करते हैं, जो भी उनका काम है, लेकिन उनके जीवन से परमेश्वर की महिमा झलकती है, दिखती है। तो ये मत सोचना कि प्रभु की महिमा करने के लिए हमें पास्टर बनना होगा। नहीं, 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 प्रभु की महिमा करने के लिए जो उद्देश्य परमेश्वर ने आपके लिए रखा है उसको पहचानना होगा और उसका पीछा करना होगा। हालेलुया। पर उसके लिए आपका पर्सनल मिशन स्टेटमेंट होना जरूरी है। पर्स-, पर्सनल मींस आपका खुद का व्यक्तिगत, इट इज माइन, ये मेरा है, प्रभु ने ये काम मुझे दिया है और वो आपको पहचानना है। 2016 में मेरी शादी हुई, आप, आप जानते होंगे, और हमारे डीबीएफ नोएडा के एक एक एल्डर, अब नहीं है एल्डर, अब उनका नाम है डी सुधीर। तो मेरी शादी होने के तीन महीने पहले बॉम्बे में हग्गाई का नेशनल सेमिनार था। वो देश भर के अगुवों को बुलाकर उनको ट्रेनिंग देते हैं। दस दिन वहां पे रहना पड़ता है, दिन रात। काफी गंभीर कार्यक्रम होता है और आजकल वो हिंदी में भी होता है। और यदि आप चाहें तो आप जाना चाहें तो मेरे से बात कर सकते हैं। खैर, जब मैं वहां पे गया, बॉम्बे में था उस साल, मैं वहां पे रहा, दस दिन रहा, बहुत ही गंभीर टाइट प्रोग्राम था और वहां पे हमारे बहुत सारे कोच आए हुए थे। एक कोच थे डी सुधीर, सुधीर अंकल उनको बोलते हैं। उन्होंने हम, हमारे साथ बड़ी मेहनत की और बहुत समय बिताया और बहुत सख्ताई के साथ उन्होंने हमको बिठाया, बार-बार बिठाया और हमसे लिखवाया, बोलो, बोले प्रार्थना करो, उपवास करो और एक कागज लेकर लिखो, कुछ सवालों का जवाब दो और उसके बाद उसका निचोड़ निकालो और एक कागज पे अपने जीवन की, अपने जीवन की मिशन स्टेटमेंट को लिखो, राइट डाउन, लिखो उसको। क्या है आपके जीवन का उद्देश्य, सोचो पहले उसके बारे में, प्रभु के सामने बैठो, बाइबल पढ़ो, प्रार्थना करो, उद्देश्य समझो, परमेश्वर से मांगो, उपवास करो और उसके बाद उसको लिखना शुरू करो और दिखाओ मुझे। तुम कुछ दिन ले लो लेकिन मुझे दिखाओ तुम्हारे जीवन का उद्देश्य क्या है। उस, हालांकि मैं 2007 से प्रभु में हूं, 2011 में हमने चर्च शुरू कर दिया, 2012 में मैं पास्टर बन गया, लेकिन 2016 में जाकर किसी ने होश में लेकर के आया कि बेटा लिखो, सोचो, लिखो तुम्हारे जीवन का उद्देश्य क्या है। उन दिनों में मैंने इसको इस प्रकार से लिखा जो मेरे जीवन का मैंने, अ, मिशन स्टेटमेंट बनाया, और वो क्या है? मेरा उद्देश्य ये है कि मैं लगन से प्रभु को प्रेम करूं, क्योंकि सबसे पहले प्रभु है। कि मैं लगन से प्रभु से प्रेम करूं, कुर्बानी करके अपने परिवार को प्रेम करूं, संवेदनशील होकर, मतलब सेंसिटिव होकर, सोचकर, ध्यान करके मैं अपने समाज की सेवा करूं और दूसरों की मदद करूं कि वो भी ऐसा ही करें, ताकि प्रभु की योजना इस संसार में पूरी हो। आपका, आप जो लोग बैठ के आज इस वचन को सुन रहे हैं, ऑफ कोर्स मैंने, मैं नहीं एक्सपेक्ट कर रहा हूं कि आपके पास एक लिखा हुआ कागज होगा, आप शायद हो, बहुतों के पास होगा भी, पर आज मैं आपको केवल उत्साहित करना चाहता हूं, दुनिया से कट के, परिवार से भी कट के कुछ समय तक अकेले बैठो, बार-बार बैठो, प्रभु के सामने बैठो और प्रभु के सामने बैठकर वचन करके, प्रा-, वचन पढ़ के, प्रार्थना करके, उपवास करके अपने जीवन का उद्देश्य क्या है उसको सोचो, और यदि आप लिख सकते हो तो उसको लिखो।
क्या है आपके जीवन का उद्देश्य? परमेश्वर ने आपके आपके दिल में किस चीज का बोझ डाला है? परमेश्वर ने आपको किस अग-, किस बुलाहट के लिए परमेश्वर ने आपको बुलाया? बुलाया तो जरूर है, God has called everybody. परमेश्वर ने कुछ लोगों को नहीं बुलाया, परमेश्वर ने सारे लोगों को बुलाया है। मैं आपकी जिम्मेदारी को पूरा नहीं कर सकता, और अगर आप अपने जीवन को लेकर गंभीर नहीं हो तो मेरी गंभीरता आपके कुछ काम आ सकती है कि शायद आप भी सोचने लगो, लेकिन आपको अपने जीवन की जिम्मेदारी खुद लेनी है और आपको सोचना है आपको किस प्रकार इस धरती पर जीते हुए, आपका जीवन जितना सा भी है, आपको क्या उद्देश्य है आपका, उसको जानना है और आपने उसको पूरा करना है। लोगों के पास जीवन में उद्देश्य क्यों नहीं होते? ऐसा क्यों है कि लोगों को अपना उद्देश्य पता नहीं होता? Why do people not know what their vision is? क्यों लोगों को नहीं मालूम है उनका उद्देश्य क्या है? लोग ये बोलते हैं मुझे नहीं पता मैं क्या करना चाहता हूं, I don't know what I want to do, मुझे पता ही नहीं है कि मैं क्या करना चाहता हूं अपने जीवन के साथ। या वो बोलते हैं मैंने सोचा ही नहीं है, मैंने इसके बारे में सोचा ही नहीं है कि मेरे जीवन का उद्देश्य क्या है। कईयों के लिए तो शायद आपको नहीं पता क्योंकि आपने सोचा ही नहीं है। जब आप सोचेंगे तो आप उसकी तरफ बढ़ने लगेंगे। या वो बोलते हैं मैं बहुत खास आदमी, I am not a special person, मैं स्पेशल आदमी नहीं हूं, मैं बड़ा साधारण सा आदमी हूं। तो कौन कह रहा है कि आप असाधारण हो? हमारी जो श्रृंखला है इसका नाम क्या है? जो हम शिक्षा प्राप्त कर रहे हैं इसका नाम क्या है? साधारण मसीही जीवन, द नॉर्मल Christian Life. किसने कहा कि आप नॉर्मल से बढ़ के हो? किसने कहा कि मैं नॉर्मल से बढ़ के हूं? हम सब नॉर्मल ही हैं। केवल परमेश्वर है जो एक्स्ट्राऑर्डिनरी है, परमेश्वर है जो सर्वशक्तिमान है। आप और मैं हमेशा इंसान नॉर्मल ही है, हम स्पेशल हैं ही नहीं। पर परमेश्वर ने ऐसे लोगों के लिए जो नॉर्मल हैं, साधारण हैं, परमेश्वर ने ऐसे लोगों के लिए एक उद्देश्य को रखा है। बोलो हालेलुया। इस, तो हम लोग बोलते हैं मैं तो स्पेशल नहीं हूं, मैंने बस जिंदगी चल रही है, बस हम हर रोज प्रभु ने बोला है ज्यादा चिंता मत करो, कल की चिंता मत, लोग ऐसे बोलते हैं, मैंने सु-, बहुतों सुना हुआ है, कल की चिंता मत करो, कल अपनी चिंता खुद कर लेगा, प्रभु ने सिखाया हमें रोज की रोटी दे, तो हम भैया एक दिन की चिंता करते हैं, हम सोचते नहीं है इसके बारे में। और ये गलत विचार है और वचन को गलत तरीके से समझने का एक, एक नजरिया है। कुछ लोग बोलते हैं बस मैं सिर्फ एक दिन आज की चिंता करता हूं, मैं ज्यादा सोचता नहीं हूं। कुछ लोग बोलते हैं मिशन का स्टे-, उद्देश्य, पर्पस, जीवन का उद्देश्य क्या है, मिशन, ये तो ना पढ़े लिखे लोगों का काम है या फिर ये पादरियों का काम है, हमारा काम नहीं है, हम तो भैया मेहनत करते हैं, अपना घर पालते हैं, ये हमारा नहीं है। ये कारण है कि हमें अपना उद्देश्य नहीं पता क्योंकि हम झूठ पे विश्वास करते हैं। हमने यही बोल दिया हम तो खास है, हमको नहीं मालूम, हमारे, हमें समय नहीं मिलता, हमने कभी सोचा नहीं, हम ज्यादा दूर की नहीं सोचते। तो जाहिर सी बात है कि आपको आपके जीवन का मकसद नहीं पता होगा।
एक बात है कि अगर हमें अपना उद्देश्य पता चल भी जाए तो भी हम अपने उद्देश्य की ओर बढ़ नहीं पाते। मेरे साथ भी ऐसा हुआ था। जब मैंने अपना उद्देश्य अब, आ, जान लिया, उसके बाद मैंने तुरंत अपना कदम नहीं बढ़ाया। 2008 में मैं अपना उद्देश्य जानता था, 2011 में जाके मैंने पहला कदम उठाया उसकी, उसकी, उसके, उसकी ओर, और 2012 में जाके मैंने अपनी नौकरी को छोड़ा। बहुत बार हम अपने उद्देश्य को जानते हैं, प्रभु हमें दिखा रहा है, प्रभु हमें धीरे-धीरे, प्रभु हमें साफ कर रहा है हमारा उद्देश्य क्या है, बट हम उसकी ओर बढ़ते नहीं हैं। पता हम क्यों नहीं बढ़ते हैं? सबसे पहले, सबसे बड़ा कारण है हम डरते हैं। We have fear. हम डरते हैं कि अगर मैंने अपने उद्देश्य की ओर कदम बढ़ा लिया, अगर मैं हार गया तो क्या होगा, लोग मेरे बारे में क्या बोलेंगे, लोग मेरा मजाक उड़ाएँगे, लोग मेरी हँसी करेंगे, मेरे दोस्त में मुझे छोड़ देंगे। अलग-अलग प्रकार का डर हमारे अंदर रहता है। और दूसरा, हम गंभीर नहीं होते। हमें पता है हमारा उद्देश्य क्या है, हमने उसकी ओर कदम नहीं बढ़ाया क्योंकि हम गंभीर नहीं हैं, हम सीरियस नहीं हैं। हम हँसी मजाक में अपना दिन, पूरा दिन निकाल देते हैं, या तो हँसी मजाक में निकाल देते हैं, या हल्के फुल्के कामों में निकाल देते हैं, या चिंता में निकाल देते हैं, या दुनियादारी की बातों में निकाल देते हैं। हम गंभीर नहीं हैं अपने उद्देश्य को लेकर। We are not serious, इसलिए हम अपने उद्देश्य की ओर बढ़ नहीं पाते। और तीसरा, हमें सपोर्ट नहीं मिलती, हमें मदद नहीं मिलती। अब मैं एक बात बताने जा रहा हूं, उसको ध्यान से सुनना। हमें, हमें हमारा उद्देश्य यदि पता है तो हमारे मेंटर की सहायता के बिना हम अपने उद्देश्य को पहली बात ना तो जान पाएँगे शायद, और अगर मेंटर के बिना अपने उद्देश्य को जान भी लिया तो भी मेंटर के बिना हम अपने उद्देश्य की पूर्ति को प्राप्त नहीं कर सकते, हम उसकी तरफ बढ़ नहीं सकते, क्योंकि हमें एक अगुवा चाहिए, हमें एक लीडर चाहिए, हमें एक सहायता करने वाला चाहिए, हमें एक हाथ पकड़ने वाला चाहिए, हमें एक हौसला देने वाला चाहिए, हमें कोई तारीफ करने वाला चाहिए, हमें कोई डांटने वाला चाहिए, हमें कोई हमसे सवाल पूछने वाला चाहिए। जब तक आपके जीवन में कोई मेंटर नहीं है, कोई आपका अगुवा नहीं है, बहनों के लिए कोई बड़ी बहन नहीं है, भाई, भाइयों के लिए जब तक कोई बड़ा भाई नहीं है, तब तक आप अपने उद्देश्य में नहीं बढ़ोगे और शायद अपने उद्देश्य को जान भी नहीं पाओगे। और इसलिए यहां पर मैं इस बात को बोलना चाहता हूं, आपका मेंटर कौन है चुन लो, पहचान लो, उसके साथ चलना शुरू करो। पास्टर बनने के बाद भी कुछ साल मेरे जीवन में केवल नाम के वास्ते एक मेंटर हुआ करता था, लेकिन कुछ एक सालों से एक मेंटर होने की वैल्यू को मैंने समझ लिया है। और मैं कुछ भी करके अपने 4 से 5 जिनको मैं मेंटर मानता हूं, उनके साथ मैं समय बिताता हूं, उनके साथ मैं प्रार्थना करता हूं, उनके साथ मैं वक्त बिताता हूं, उनको मैं बहुत सारे टेक्स्ट भेजता हूं और उनके साथ बातचीत करता हूं।
आपके जीवन का, आपके जीवन का वो गहरा मित्र कौन है जो आपका मेंटर है? कौन है जो आपको रास्ता दिखाता है? कौन है जो आपसे सवाल पूछता है कि तुम बाइबल पढ़ रहे हो कि नहीं, तुम प्रार्थना कर रहे हो कि नहीं? हु इज द, कौन है वो, कौन है वो व्यक्ति? और इसलिए अगर आपको उद्देश्य पता भी है अपना, परमेश्वर ने आपको क्या काम सौंपा है, अगर आप उसमें बढ़ना चाहते हो और आपको सपोर्ट चाहिए, आज मैं जो कुछ भी कर पा रहा हूं क्योंकि मेरे मेंटर्स मेरी मदद करते हैं, केवल मुझसे बातें नहीं करते, वो एक्टिवली होकर मेरी मदद करते हैं, और इसलिए मैं अपने उद्देश्य की पूर्ति की ओर चल पा रहा हूं। कमजोर मैं भी होता हूं, सुस्त मैं भी होता हूं, डरता मैं भी हूं। हर एक, हर एक इंसान जो अपने उद्देश्य की पूर्ति करता है, ये, ये बातें जो मैं बोल रहा हूं ये केवल आपके ऊपर लागू नहीं होती, मेरे ऊपर भी होती हैं। डर मुझे भी लगता है, मैं बहुत डरता हूं। परमेश्वर अगर ये सेवा जो तूने मुझे सौंपी है, अगर ये फेल हो गई तो क्या होगा? बहुत सारा ज्ञान मुझे भी नहीं मालूम है कि, अ, इस सिचुएशन की में अब मुझे क्या करना चाहिए। मुझे सारी नॉलेज नहीं है, मुझे सारा ज्ञान नहीं है। हम अपना उद्देश्य यदि जानते हैं तो भी अगर हमें अपने उद्देश्य की ओर आगे बढ़ना है, हमें लीडर्स चाहिए, हमें मेंटर्स चाहिए, हमें उनके, अ, अंडर अकाउंटेबिलिटी, जवाबदारी में रहना होगा, हमें ट्रांसपेरेंसी में सब कुछ उनको बताना होगा, हमें उनके साथ चलना होगा। मेरे प्रियो, ये संसार और शैतान परमेश्वर और परमेश्वर के राज्य के खिलाफ हैं, और आने वाले कुछ सालों में हमारे देश की तस्वीर बदलने वाली है। आने वाले कुछ सालों में हमारे देश की मसीहत का स्ट्रक्चर, ढांचा तक बदल जाएगा, बहुत कुछ बदल जाएगा। जो विश्वास में खड़ा रहेगा वही उद्धार को पाएगा। बहुत कुछ बदलने वाला है। इसलिए अगर हम अपने विश्वास को लेकर गंभीर ना होंगे, अगर अपने उद्देश्य को लेकर गंभीर ना होंगे, हम तितर-बितर हो जाएँगे। और शैतान का कार-, कार्य है वो हमें तितर-बितर करे। उसका उद्देश्य है, सोचो, शैतान अपना उद्देश्य जानता है, शैतान अपना उद्देश्य जानता है। मसीहियों, क्या तुम अपना उद्देश्य जानते हो? इसके बारे में बाइबल क्या बताती है, वचन क्या कहता है उद्देश्य के बारे में? मैं फटाफट समाप्त करूँगा। वचन कहता है जहाँ दर्शन की बात नहीं होती, जहाँ लोगों को यही नहीं पता उन्हें करना क्या है, तो क्या लिखा है, वहाँ लोग निरंकुश हो जाते हैं। मतलब उनके जीवन से कोई अंकुर नहीं फूटता, उनके जीवन से कुछ फल नहीं निकलता, उनके जीवन से वो कुछ हासिल नहीं कर पाते। शायद अपने लिए हासिल कर पाए, लेकिन दूसरों के लिए, समाज के लिए, कलीसिया के लिए, प्रभु के राज्य के लिए और प्रभु की महिमा के लिए वो निरंकुश होंगे। उनके जीवन से कुछ हासिल नहीं होगा। सेल्फिश जीवन जी के मर जाएँगे। They will live a very small selfish life and they will die. मर जाएँगे छोटा सा जीवन जी के। कमा लिए दो घर, ले लिए दो प्लॉट और ले ली दो गाड़ियाँ, लेकिन खुदा की नजर में महिमा के योग्य नहीं है।
क्योंकि दो घर और दो प्लॉट और एक गाड़ी और बच्चों को अच्छी शिक्षा देने के लिए परमेश्वर की आवश्यकता नहीं है। अगर आप प्रभु के पीछे आते हो गाड़ियों के लिए, घर के लिए, चंगाई के लिए, बच्चों के लिए, तो आपको सचमुच में प्रभु के पास आओगे तो प्रभु देगा, लेकिन प्रभु के पास नहीं भी आओगे तो संसारिक चीजें संसार दे देगा, शैतान दे देगा। प्रभु का जीवन एक डिफरेंट जीवन है। अगर वो चाहिए तो आओ। अगर अंकुर नरूला, बजिंदर सिंह वाला शिक्षा प्राप्त करके अगर वैसा वाला जीवन जीना है तो चुनाव आपका है। लेकिन अगर खरी शिक्षा, कठोर शिक्षा और गहरी शिक्षा और हमें मजबूत करने वाली शिक्षा यदि चाहिए तो हमें प्रभु के, तो हमें गंभीर वो है जो वो लोग हैं जो गंभीर है अपने जीवन में। जहाँ दर्शन की बात नहीं होती, जहाँ विजन नहीं होता, जहाँ मिशन नहीं होता, जहाँ लोगों को यही नहीं पता उन्हें करना क्या है, तो वहाँ लोग क्या हो जाते हैं, पढ़ के बताओ, निरंकुश हो जाते हैं। दे वेस्ट देयर लाइव्स। और क्या लिखा है, परंतु जो व्यवस्था को मानता है वो धन्य होता है। व्यवस्था मतलब परमेश्वर का वचन। और क्या कहती है बाइबल इफिसियों दो के दस में, क्योंकि हम परमेश्वर की रचना है और मसीह यीशु में, आगे आप पढ़ो, उन भले कामों के लिए सृजे गए हैं जिन्हें परमेश्वर ने पहले से हमारे करने के लिए तैयार किया है। पर हम, हम सब परमेश्वर की रचना है, परमेश्वर ने हमें अपने हाथों से बनाया है और परमेश्वर मसीह यीशु में उन भले कामों को करने के लिए हम सृजे गए हैं। परमेश्वर ने हमें बनाया है इसके लिए कि हम भले कार्य करें। और ये, ये भले कार्य प्रभु ने कब रखे हमारे लिए, कब चुने? प्रभु ने ये भले कार्य पहले से ही उसने हमारे करने के लिए तैयार करके रखे हैं। हालेलुया। तो परमेश्वर ने हमारे लिए इस प्रकार मैंने लिखा इसको कि परमेश्वर ने हमारे लिए केवल उद्धार नहीं दिया एंजॉय करने के लिए, लेकिन परमेश्वर ने हमें एक मिशन भी दिया है जिसको हमें पूरा करना है। परमेश्वर ने आपको खाली मसीही जीवन का टैग लगाकर, स्टैंप लगाकर जाओ तो मेरी संतान हो, जाओ मौज करो। परमेश्वर ने केवल वही नहीं किया, आज के बाद तुम मेरी संतान हो बेटा, तुम्हारे पाप माफ कर दिए मैंने। केवल यहीं पर आपका मसीही जीवन स्टॉप नहीं होता। अगर प्रभु ने आपके आत्मा पर पवित्र आत्मा की मोहर लगाकर आपको अपना पुत्र पुत्री ठहरा दिया है, पाप माफ कर दिए हैं, अनंत जीवन दे दिया है, बिल्कुल सही है। साथ ही साथ प्रभु ने आपको करने के लिए एक मिशन भी सौंपा है। मुझे बताओ, अपने आप को बताओ, क्या है वो मिशन? क्या है वो मिशन जो प्रभु ने आपको, उसने आपको उद्धार दिया, आपने ले लिया, पर उसने आपको मिशन भी दिया है। वो कहां है? वो है क्या मिशन? किसके लिए जीना चाहते हो? अपना समय किसके लिए बिताना चाहते हो? Who are you living for? इसका जवाब देना है।
ये मैं आज, इसीलिए आज मैं मिशन, उद्देश्य, मैं इनकी बातें कर रहा हूं। यशायाह 43 के साथ, हर एक जो मेरा कहलाता है, सबके लिए नहीं है। ये जो वचन है ये सबके लिए नहीं है, लेकिन हर एक जो मेरा कहलाता है, परमेश्वर कहता है जो मेरा कहलाता है, जिसको मैंने, प्रभु ने क्या कहा, क्यों बनाया है? अपनी महिमा के लिए बन-, बनाया है, और मैंने रचा है और उनको मैंने बनाया है। परमेश्वर ने आपको अपनी महिमा के लिए बनाया है। सवाल यही उठता है, आप प्रभु की महिमा कैसे कर रहे हो? How are you glorifying God? परमेश्वर ने आपको अपनी महिमा के लिए बनाया है, लेकिन आप प्रभु की महिमा किस प्रकार कर रहे हो? दो चीजें, सबसे पहले अपने चरित्र से और दूसरा अपनी सेवा से। सबसे पहले अपने, बोलो बोलो, सबसे पहले अपने चरित्र से उसकी महिमा करते हो, और ये वाली महिमा ज्यादा जरूरी होती है। कभी-कभी हमारी, हमारे कामों की सेवा बड़ी अच्छी होती है पर चरित्र ठीक नहीं होता। तो पहले चरित्र से उसकी महिमा करनी है और उसके बाद चरित्र में मजबूत होकर कामों के द्वारा उसकी महिमा करनी है। हालेलुया। आगे देखिए वचन में क्या लिखा है। अगर प्रभु आपसे बात कर रहा है तो एक बार हालेलुया चिल्ला दीजिए। ओके, आगे देखते हैं पहला पतरस चार का दस, जिसको जो वरदान मिला है, जिसको जो वरदान मिला है, मतलब प्रभु ने आपके अंदर एक गुण, एक, एक तोड़ा, एक गुण, एक कला, एक आत्मा के द्वारा जो शक्ति दे, आत्मा की शक्ति प्राप्त होती है जब आपको, और तब आप वो काम कर पाते हो। ये एक, एक ना एक काम प्रभु ने सबको दिया है, एक ना एक काम प्रभु ने सबको दिया है। उसको जानना है, उसको इस्तेमाल करना है। जिसको जो वरदान मिला है, पढ़ो, वह उसे परमेश्वर के नाना प्रकार के अनुग्रह के भले भंडारियों के समान एक दूसरे की सेवा में। मतलब आपके पास, सब मेरे पीछे बोलो, मेरे पास एक वरदान है, मुझे उस वरदान को दूसरों के लिए इस्तेमाल करना है। यह है जो मैं कह रहा था ना, एक तो चरित्र और दूसरा काम। हम प्रभु को महिमा कैसे पहुंचाते हैं? सबसे पहले, सब बोले, सबसे पहले चरित्र के द्वारा और दूसरा कामों के द्वारा। सबसे पहले किसके द्वारा? चरित्र के द्वारा, दूसरा कामों के द्वारा। ठीक है, अब हम कामों की बात कर रहे हैं। वो काम कौन से हैं? जो जो वरदान उसने आपको दिया है उसको जानो, उसको इस्तेमाल करो। जो जो वरदान उसने आपको दिया है उस वरदान को पहचानो। जैसे उस बहन को वरदान मिला था, अनपढ़ महिला नेपाल की, क्या वरदान मिला उसको?
हाँ, वचन को गीत में ढाल सकती है, इस्तेमाल कर रही है। प्रभु कितने लोगों को उसके द्वारा अपने आप, अप, अपनी ओर उसके द्वारा लोगों को खींचा है। तो जो वरदान उसने आपको दिया है उस वरदान में अपने आप को लगा दो। पहला पतरस दो का नौ पढ़िए, इसमें क्या लिखा है? पर तुम एक चुना हुआ वंश हो, राज पदाधिकारी, याजकों का समाज और पवित्र लोग और परमेश्वर की निज प्रजा हो। परमेश्वर हमें यह दर्जा देता है। और सब मेरे पीछे जोर से बोलेंगे, हम क्या हैं? चुना हुआ वंश। बोलो, चुना हुआ वंश, राज पद, पदा, पद, पदधारी, याजकों का समाज, पवित्र लोग, परमेश्वर की निज प्रजा। ये पाँच टाइटल हमको मिले हैं, ये हैं हम। इसलिए ये है हम, इस, इस, इस नजरिए से हम स्पेशल हैं और खास हैं, ना क्योंकि हमारे अंदर कोई खूबी लियाकत है, लेकिन इसलिए क्योंकि वो बड़ा प्रेम करता है और उसने हमें चुन लिया है। तो क्या लिखा है? इसलिए कि जिसने तुम्हें अंधकार में से अपनी अद्भुत ज्योति में बुलाया है, उसके क्या करो? उसके गुण प्रकट करो। दोबारा से, इसके अंदर ताकत है, जो हम पढ़ रहे हैं ना, खुदा का वचन है, इसके अंदर सामर्थ है। विश्वास करते हो आप? हमें पाँच टाइटल मिले हैं, ठीक है? और क्यों? पढ़-, पढ़ो यहां से, इसलिए कि जिसने तुम्हें अंधकार में से अपनी अद्भुत ज्योति में बुलाया है, हम क्या करें? उसके गुण प्रकट करें। एक काम करते हैं, एक एक्टिविटी करते हैं, एक टाइम पर एक ही व्यक्ति बोलेगा, फटाफट बोलते जाइए प्रभु के गुण क्या-क्या हैं, बोलते जाओ क्या-क्या गुण है प्रभु के, जो आपको लगता है ये गुण प्रभु के अंदर हैं, बोलो। हाँ जी, वो भला है, वो दयालु है, हाँ जी, प्रेमी है। ओके, एक काम करते हैं, इसको लिख लेते हैं, ठीक है। हाँ जी, सबसे पहले क्या बोला था? भलाई, दूसरा दयालु, हाँ जी, प्रेमी, अनुग्रहकारी, बताओ और, और पवित्र, वेरी गुड, विलंब से क्रोध करने वाला, मतलब प्रभु जल्दी से गुस्सा, ओके, विलंब से क्रोध करने वाला, और बताओ उसके गुण क्या है? बहनों में से कोई, कोई ज्ञान ही नहीं है आपके पास। शांति दाता, हाँ जी, और सामर्थ्य से भरा, हाँ, और बहनें प्रभु के गुण बताओ, प्रभु के अंदर कौन कौन से गुण हैं? महान, अच्छा, ओके, वेरी गुड, माफ करने वाला, वो चरवाहा है, ओके। और उसके गुण क्या है? उद्धारकर्ता। और, और बताओ उसके गुण क्या हैं? प्रेम करने वाला, ठीक है, लिखा हुआ है प्रेम करने वाला। और सृजनहार, अच्छी चीजों को क्रिएट करने वाला, सृजनहार, ओके। और हाँ जी, ओके, हमेशा वफादार रहने वाला, कभी ना छोड़ने वाला, वेरी गुड। और अनंत काल, ओके, वेरी गुड, अनंत काल जीवन देने वाला, हिम्मत देने वाला बोल सकते हैं, हमें आशा देने वाला कह सकते हैं। क्या करना है हमें फिर? ये वचन क्या बोल रहा है कि परमेश्वर ने हमें क्या किया है, पढ़ के बताओ। जिसने हमें अंधकार में से अपनी अद्भुत ज्योति में बुलाया है, तो हम क्या करें? उसके गुण प्रकट करें। क्या है उसके गुण? भलाई। मेरे पीछे बोलते जाएं, फटाफट बोलते जाएं। भलाई, दयालु, प्रेमी, अनुग्रहकारी, पवित्र, विलंब से क्रोध करने वाला, शांति देने वाला, सामर्थ देने वाला, महान, माफ करने वाला, चरवाहा, उद्धारकर्ता, सृजन, सृजनहार, वफादार, स-, हाँ, सच सच बोलने वाला, वेरी गुड, और जीवन देने वाला, हिम्मत देने वाला, आशा देने वाला। ये सब कुछ हमें करना है, हमें प्रभु के जैसा बनना है और हमारे अंदर से बाहर निकलना है ये सब कुछ। उसके गुण क्या करो? प्रकट करो। हालेलुया। और यहीं पे ह-, ये देखो कितना सुंदर है, ये सब चरित्र की बातें हो रही हैं। चरित्र हमारे अंदर प्रभु का नि-, निर्धार, प्रभु का चरित्र हमारे अंदर बन रहा है और उससे प्रभु की महिमा हो रही है। हम प्रभु की महिमा दो तरीके से करते हैं, पहला चरित्र और दूसरा भले काम। पहला चरित्र और दूसरा भले काम। ये है हमारा उद्देश्य। और जो भी प्रभु ने आपको जहां जहां रखा है वहां पर आपको पांच साल वेट नहीं करना। ठीक है, पांच साल के बाद आज मैंने शिक्षा प्राप्त कर ली, प्रभु तेरा धन्यवाद, थैंक यू जीसस, अब मैं पांच साल के बाद अपने उद्देश्य में चलना शुरू करूंगा। इसका मतलब आपने वचन समझा ही नहीं। आपको आज अपने उद्देश्य को जानना, पहचानना और उसके पीछे चलना शुरू करना है। ये, अ, बहुत अच्छा वचन है। प्रेरितों के कार्य में दाऊद की कहानी नहीं लिखी हुई। प्रेरितों के कार्यों में हम देखते हैं पौलुस की, अ, पतरस की कहानी है, पौलुस की कहानी है, दाऊद की कहानी वो back in the day Old Testament के अंदर अपन देखते हैं। लेकिन यहां पे प्रेरितों के काम में पुराने नियम का एक शख्स है, उसका नाम है दाऊद। उसके बारे में एक लाइन कहीं पे वहाँ पे टक करके रखी हुई है। और क्या लिखा है उस एक शख्स के बारे में, दाऊद के बारे में क्या लिखा है? सब लोग पढ़ेंगे मिलके? लेट्स रीड, 1 2 3, बताओ। क्योंकि दाऊद तो परमेश्वर की इच्छा के अनुसार अपने समय में सेवा पूरा करके सो गया और अपने पूर्वजों से जा मिला और सड़ भी गया। सड़ गया मतलब उसका शरीर जो है वो मिट्टी से मिल गया। अब ध्यान दीजिए इधर, बड़ी बहुत पावरफुल बात लिखी है यहाँ पर कि अपने युग में दाऊद तो अपने परमेश्वर की इच्छा के अनुसार अपने समय में, अपने युग में, अपने जीवन काल में, अपनी जनरेशन में परमेश्वर का उद्देश्य जो उसने उसको दिया था, परमेश्वर ने दाऊद को एक उद्देश्य दिया था। तो क्या लिखा है? दाऊद उस उद्देश्य को पूरा करके सो गया, मतलब मर गया। क्या आप मरने से पहले अपने उद्देश्य को पूरा कर पाएँगे? क्या आप अपने मरने से पहले अपने उद्देश्य को जानने तक भी रुचि रखते हैं? और हम पूरा करने की बात कर रहे हैं। क्या आप अपने मरने से पहले अपने युग में अपने बच्चों के सामने एक अच्छा उदाहरण बनके प्रभु को प्रेम करने वाला, प्रभु की सेवा करने वाला, प्रभु के जैसे बनने वाला व्यक्ति बनकर प्रभु का दिया हुआ उद्देश्य पूरा करके मरना चाहते हैं, या अपने घर को, क्या अपने जीवन को बस दो घर बना के और दो प्लॉट खरीद के और बच्चों को कॉलेज में डाल के मरना चाहते हैं? आपको चुनना है आज। आपके जीवन की कामयाबी, आपके बच्चे क्लास में फर्स्ट आते, सेकंड आते, थर्ड आते, ये आपके बच्चे, ये आपकी कामयाबी का मापदंड नहीं है। क्योंकि अगर एक, मान लीजिए एक क्लास में 50 बच्चे हैं, 50 के 50 क्रिश्चियन हैं, सारे के सारे बच्चे प्रभु पे विश्वास करने वाले हैं और सारे माता-पिता अपने बच्चों के लिए प्रार्थना करते हैं, तो भी फर्स्ट एक ही आएगा। आपकी कामयाबी, आपकी कमाई, आपकी नाम, आपकी दौलत, शोहरत उससे मापी नहीं जाती। कम से कम खुदा तो उस नजरिए से आपके जीवन की कामयाबी को नहीं देखता। और प्रभु देख रहा है कि आ, क्या आप उसके पुत्र के जैसे बन रहे हैं, क्या आप यीशु मसीह के जैसे बन रहे हैं, क्या उसके गुणों को आप प्रकट कर रहे हैं, और क्या आप भले कार्य और सेवा के द्वारा खुदा के नाम को महिमा पहुँचा रहे हैं कि नहीं। फिर चाहे प्रभु ने आपको मिशनरी बनने के लिए बना-, बुलाया है, तो क्या आप संसार से प्रेम करके अपनी बुलाहट के पीछे भाग, बुलाहट से पीछे भाग जाएँगे? यदि प्रभु ने आपको एक पास्टर बनने के लिए बुलाया है, तो क्या आप एक मेहनत करने वाले लोगों को वचन सिखाने वाले और खरी शिक्षा देने वाले पास्टर बनेंगे? यदि प्रभु ने आपको एक टीचर बनने के लिए बुलाया है, तो क्या आप बच्चों को प्रेम करने वाला और मेहनत करके पढ़ाने वाला टीचर बनना चाहते हैं?
यदि प्रभु ने आपको नौकरी करने के लिए बुलाया है और अन्य स्थानों पर, चाहे वो नौकरी कोई भी हो, तो क्या आप उस नौकरी को मेहनत के साथ, लगन के साथ, जोश के साथ, सच्चाई के साथ, ईमानदारी के साथ उस नौकरी को करके अपने नौकरी के स्थान में क्या आप खुदा को महिमा पहुंचाना चाहते हैं? क्या आप समय निकालकर, चाहे आपकी नौकरी कोई भी क्यों ना हो, पर क्या आप समय निकालकर कलीसिया के साथ जुड़कर, कलीसिया की अधीनता में होकर क्या आप सेवा करना चाहते हैं? यहां से आपके जीवन की कामयाबी को परमेश्वर मापेगा। आप देख लो, आपने दुनिया के लिए जीना है या आपने परमेश्वर के लिए जीना है। आपने दुनिया की सक्सेस की डेफिनेशन को आपने मानना है, दुनिया कामयाबी की परिभाषा क्या देती है, क्या उसको मानोगे या परमेश्वर किसको कामयाबी कहता है उसको मानोगे? चुनाव तो करना पड़ेगा मेरे प्रियो, दोनों दुनिया के मजे नहीं ले सकते, दोनों दुनिया के मजे नहीं ले पाओगे। You have to make a choice, आपको चुनाव करना होगा। और बहुत अच्छा है यदि हम चुनाव कर लें, क्योंकि प्रभु जो ना ठंडे ना गर्म उनको अपने मुंह से थूकने की बात करता है। और वो कहता है कि अच्छा होता कि तुम एक तरफ हो जाते, लेकिन तुम ना गर्म हो ना ठंडे हो, तुम्हें मुंह से थूक दूंगा मैं। प्रभु को पसंद नहीं है ऐसे लोग जो दोनों दुनिया का आनंद लेना चाहते हैं। परमेश्वर के लिए जीना है। दाऊद अपने युग में अपने उद्देश्य को जान चुका था और अपने जीवन काल में, अपनी जनरेशन में अच्छा उदाहरण बन के मरने से पहले भी, हालांकि उसने पाप किया, गिरा, लेकिन उसने पश्चाताप किया, उसने प्रार्थना की, हे परमेश्वर मेरे अंदर एक नया दिल उत्पन्न कर, अपनी आत्मा को मुझसे दूर ना होने दे। क्योंकि उसे एहसास हुआ उसने घोर पाप किया और एक पाप उससे दूसरे पाप की ओर ले गया। पर जब, जब प्रभु का दास उसके पास आया और उसको कड़क आवाज के साथ जब संदेश कहा कि तू तो पाप किया है, तो वो पश्चाताप करने लगा और उसने कहा, जब तक मैंने अपना पाप ना माना मेरी हड्डियां सड़ने लगी, मैं मर, मैं मरने जैसा हो गया, पर जब मैंने अपना पाप कबूल कर लिया मेरे परमेश्वर ने मुझे माफ कर दिया। और फिर अंत में कहता है, अब मैं जाऊंगा और दूसरों को खुदा का रास्ता दिखाऊंगा। इसलिए मेरे प्रियो, दाऊद हमारे लिए बड़ा अच्छा उदाहरण है कि वो अपने जीवन काल में अपने उद्देश्य को समझकर उसे पूरा करके मरा। मैं आशा करता हूं कि आप और मैं भी अपने उद्देश्य को पूरा करके ही मरेंगे। लेकिन दाऊद का भी एक हीरो है। दाऊद हमारा हीरो नहीं है, हमारा हीरो कौन है? प्रभु यीशु मसीह। प्रभु यीशु मसीह क्या कहता है? यूहन्ना 18 में ऐसे कहता है, फॉर दिस पर्पस, इस उद्देश्य के लिए मैंने जन्म लिया और इस उद्देश्य के लिए मैं धरती पे आया हूं कि मैं सच्चाई की गवाही दूं।
प्रभु यीशु मसीह अपने उद्देश्य को जानता था। और आपको जानते हैं, आप जानते हैं प्रभु यीशु मसीह अपने मरने से पहले प्रार्थना करता है यूहन्ना 17 में, और यूहन्ना 17 के 4 में, if it comes on put it on, यूहन्ना 17 के 4 में अपनी प्रार्थना में प्रभु यीशु मसीह क्या कहता है? वो कहता है, हे परमेश्वर, मैंने इस धरती पर तेरे नाम को महिमा पहुंचाई है, वो काम पूरा करके जो तूने मुझे दिया है। क्या बोलता है यीशु मसीह? हे परमेश्वर, मैंने इस धरती पर तेरे नाम को महिमा पहुंचाई है, कैसे? उस काम को पूरा करके जो काम तूने मुझे सौंपा है। यीशु मसीह ने हमारे उद्धार का काम पूरा कर दिया। आज हमें सेवा इसलिए नहीं करनी कि प्रभु हमारे पाप माफ कर दे, हमें स्वर्ग में जगह दे दे, हमें मोक्ष दे दे, हमें उद्धार दे दे। वो तो मुफ्त में मिलता है, विश्वास करने से मिलता है। पर विश्वास करने के बाद, उद्धार हासिल करने के बाद यदि हमें अपने प्रभु की महिमा करनी है तो उसके लिए हमें प्रभु के चरित्र में ढलना होगा और प्रभु के सेवा के लिए अपना जीवन हमें समर्पित करना होगा। सीटी स्टड ने एक बात कही, ओनली वन लाइफ, एक जीवन है, खत्म हो जाएगा, सिर्फ जो प्रभु के लिए किया वही रह जाएगा। एक जीवन जो उसने हमें दिया है समाप्त हो जाएगा, सिर्फ जो प्रभु के लिए किया वही रह जाएगा। सोचने की बात है कि सूरज अपना उद्देश्य जानता है, आकाश में उड़ने वाले पंछी अपना उद्देश्य जानते हैं, समस्त कायनात अपना उद्देश्य जानती है। क्या आप अपना उद्देश्य जानते हैं? क्या आप अपना उद्देश्य जानते हैं? क्या आप वो बनेंगे जो प्रभु आपको बनाना चाहता है? क्या आप वो बनेंगे जो प्रभु आपको बनाना चाहता है? आइए हम प्रार्थना करें।